ये मेरा पौधा ढाई वर्ष का है, ग्राफ्टेड ताइवान पिंक है, जो मैंने जयश्री नर्सरी बनारस से मंगाया था। इस पूरी लाइन को देखिए, ये लगभग मेरे पास पंद्रह पौधे हैं और मैंने इनको दस फीट की दूरी पर लगाया हुआ है। अब की बार प्रति पौधा मैंने कम से कम इस पर 20 किलो अमरूद लिया है। और अमरूद लेने में सबसे बड़ी समस्या ये आई कि मुझे उसका इतना अच्छा प्रबंधन नहीं पता था कि पौधे बिल्कुल झुक गए थे और मुझे कहीं-कहीं बांस की डंडियाँ लगाकर सहारा देना पड़ा। इस बार मैं इस पर जो बांस और तार से प्रबंधन करूँगा। अभी भी देखिए कितना अच्छा अमरूद आया हुआ है इस पर एक, ये देखिए, ये देखिए अभी कितना अच्छा अमरूद है ये। ये लगभग 300 ग्राम का अमरूद होगा। और मैंने कोई भी बैगिंग, कुछ पर बैगिंग की थी और बैगिंग करने से इन पर चमक आ जाती है। और देखिए कितनी फ्लावर, कितने अच्छे अमरूद अभी भी आए हुए हैं, काफ़ी अमरूद हैं इसमें। आप देखेंगे कि मैंने सभी में इस प्रकार तने से लगभग छः इंच दूर तक लगभग चार-चार इंच गहरे गड्ढे खुदवाए हैं। ये क्या है और मैं इस समय क्यों कर रहा हूँ, ये ही चर्चा आज का विषय है। और अगर आप नीमाटोड से प्रभावित हैं, आपके पौधे या पिछले साल आया था, तो आपके लिए ये वीडियो बहुत महत्वपूर्ण है, जिसमें मैं इसकी ऐसी जानकारी दूंगा जो आज तक आपको नहीं मिली होगी। किसान साथियों, इस जड़ को ध्यान से देखिए, यहाँ पर आइए, ये देखिए मैंने ये कराई है, ये जड़ें हैं इसकी। और चूंकि ये ग्राफ्टेड पौधा है, ये बहुत गहरे तक गया हुआ है और देखिए अच्छा मजबूत तना बन चुका है इसका। आप इन जड़ों को ध्यान से देखिए, इसमें कोई भी रोग नहीं है। इस खेत में कुछ पौधों में, जो मेरे पास करीब साठ पौधे बचे हैं अभी इस खेत में ताइवान पिंक क्लोन के हैं, उनमें पिछले साल नीमाटोड आया था, फरवरी में मुझे पता चला था। फिर मैंने सभी पौधों में इनकी केयर की थी और मैं ये देखना चाहता था कि किसी पौधे में है तो नहीं है। देखिए इसमें नहीं है। अब हम ये देखते हैं कि आप पौधा देखकर कैसा पता करेंगे कि मेरे पौधे में नीमाटोड। आप देखिए इसके पौधे में कहीं भी कोई कमी नहीं है, जो पत्तियां निकल रही हैं, नई पत्तियां भी आ रही हैं, पौधे बिल्कुल हरे हैं, कोई एक आधा ये सूख जाता है सर्दी में। देखिए फुटान कितनी है इसमें, ये तो इससे पता चलता है कि इस पौधे को ध्यान से देखें और इस पौधे को भी ध्यान से देखिए आप, कितना अच्छा है, पूरा भरपूर हरा है और किसी भी पौधे में कोई भी स्ट्रेस नाम की चीज़ नहीं है। अब इसकी भी हम आइए जड़ें देखते हैं नीचे से, ये देखिए ये जड़ें हैं इसकी, किसी भी जड़ में देखिए, मैं कुछ जड़ें निकाल कर दिखाता हूँ आपको। देखिए इस जड़ को ध्यान से देखिए, इसमें कहीं भी कोई नीमाटोड का लक्षण नहीं है। ये देखिए बिल्कुल साफ जड़ें हैं इसकी। ये तो हुई उसकी बात कि आपके पौधे में कोई भी नीमाटोड नहीं है। आप थोड़ा गहरी खुदाई करें और ये देखें अपने पौधे में कि इसमें कहीं जड़ में कोई गांठ तो नहीं है। अब ये गांठ किस प्रकार की होती है, कितनी पुरानी होती है, आपने ट्रीटमेंट किया फिर भी नहीं सही हुआ पौधा, आइए अब हम इसकी पहचान बताते हैं और इसका उपाय क्या होगा उस पर भी चर्चा करते हैं। किसान साथियों, आप सबका हार्दिक स्वागत है अमेजिंग किसान के यूट्यूब चैनल में, और देखते रहिए इस महत्वपूर्ण वीडियो को जिसमें नीमाटोड पर वो जानकारी है जो अब तक आपने नहीं देखी। इस पौधे को देखिए, इसमें भी इतनी अच्छी जड़ें हैं, ये किसी भी जड़ में आप इस प्रकार पकड़िए दे रही है, इस प्रकार पकड़िए, ये ऐसे अंगूठा और उंगली दबाइए और ऐसे खींचते चले जाइए।
जड़ दिखाइए।
नंबर एक, इसकी खाल नहीं उतरनी चाहिए, और नंबर दो, आपको इस प्रकार खींचते हुए कहीं भी कोई अवरोधन या गांठ नहीं दिखनी चाहिए। कुछ जड़ों में ये मोथा की गांठ है, ये जो देखोगे मोथा की जड़ है, तो आपको ये ध्यान रखना है।
ये ध्यान रखिए।
तो मेरे इन 120 पौधों में लगभग 60 पौधों में न के बराबर नीमाटोड है। आइए मैं और दिखाता हूँ आप।
ये मेरा
थाई ये देखिए, ये मेरा थाई पिंक का पौधा है और इसमें किसी भी प्रकार का, ये देखिए, ये हल्का सा इसमें नीमाटोड का असर है। ये देखिए, ये वाली, ये जो गांठ है ना, ये ये देखिए, ये बन गई है गांठ, इसमें हल्का सा है। मैंने आपको बताया था कि जो ये थाई पिंक और ये ताइवान पिंक है, इनमें नीमाटोड की बहुत समस्या। नीचे से एक जड़ और निकालता हूँ मैं, और ये देखिए, ये अभी दिखाता हूँ आपको। ये देखिए, यहाँ पर कैमरा जूम करिए, ये जो है ना अभी लाल हो रहा है, ये इसमें नीमाटोड की फिर शुरुआत हो चुकी है। ये देखिए, ये वाली यहाँ पर, ये देखिए, ये मोटी गांठ है इसमें, लेकिन अभी शुरुआत है। अगर मैं इलाज कर दूंगा तो ये यहीं रुक जाएगा और फरवरी में मेरे पौधे पर कोई असर नहीं होगा। चलिए अब मैं आपको चलता हूँ ताइवान पिंक। ये जो पौधा है, ये पौधा मेरा वीएनआर का है। देखिए इसमें कितनी भी जड़ें हैं, कितनी साफ हैं, अभी इसमें कोई भी नीमाटोड का लक्षण नहीं है। आप इस प्रकार देख सकते हैं, नीचे गहरी जड़ें हैं, मोटी हैं, और ये देखिए इनमें किसी भी प्रकार का नीमाटोड का लक्षण नहीं है। मैं एक जड़ तोड़ कर दिखा, ये देखिए कितनी साफ जड़ें हैं, लाल हो रही हैं, कहीं कोई किसी प्रकार का नहीं है। ये आपका नीमाटोड।
अब इसके पत्तों को भी ध्यान से देखिए, किसी में भी कोई भी रोग नहीं है और ये पौधा बिल्कुल स्वस्थ है। कुछ पत्ते आपके इस प्रकार लाल मिलेंगे, बहुत कम, अगर कम है ये ठंड की वजह से है या आपने इसमें प्रॉपर नमी नहीं बनाई रखी या पुराने पत्ते हैं, इससे घबराने की कोई बात नहीं। आपको ये देखना है कि आपके अधिकतर पत्ते किस प्रकार के हैं। आइए और बढ़ते हैं आगे। यहाँ पर ये खेत दो हिस्सों में डिवाइड है, ये आधा भाग है, आप देखिए यहाँ पर ड्रिप की लाइन है, एक लाइन इधर चली गई, एक लाइन इधर चली गई। तो आप दोनों तरफ को देखिए, ये जो इसमें इधर पौधे हैं ये सारे ताइवान पिंक क्लोन के पौधे हैं। अब हम कुछ पौधों का अवलोकन करते हैं। आप इनको देखिए, ये पौधा स्वस्थ दिखाई दे रहा है और पिछले साल इन सभी पौधों में फरवरी में नीमाटोड आया था जिसका मैंने इलाज किया था। अब आइए इनकी जड़ें देखते हैं। आप इस पौधे का ध्यान से अवलोकन करिए, देखिए इसकी जो ऊपर की पत्तियों का साइज है ये थोड़ा छोटा हो चुका है और पत्ती लगभग गोल होने की कगार पर है। और ध्यान से देखेंगे तो इसके किनारे किनारे पर लाल लाल हो रहा है और इसकी जो ये ऊपर है सभी पत्तियों की देखोगे कि ये ख़त्म हो चुकी है। ये देखिए, किन्हीं की भी देखिए और इसमें इस तरह से ये ख़त्म हो चुकी है। 90% से ज़्यादा आपको इस प्रकार मिलेगी, ये सूखने लगी है। ये देखिए, ये पौधा यहाँ से बिल्कुल बंद हो गया, ये देखिए ये निकलना बंद हो गया। किसी भी टहनी को देख लीजिए, ये सब बंद हो गया। पत्ते लगभग गोलाकार हैं और ऐसा लग रहा है कि जैसे आदमी को पीलापन हो गया। अब आइए इसको नीचे देखते हैं। ये जो जड़ है ये पहले वाली जड़ है, देखिए ये पहला हिस्सा था जड़ का, ये वाला, ये नीमाटोड ख़त्म हो गया था यहाँ से, ये पुराने वाला है। और इसके बाद जब हमने इलाज किया तो ये नई जड़ निकली इसकी, ये नई जड़ चली और इसमें किसी में भी नीमाटोड नहीं है। इसका मतलब ये है, लेकिन जो भाग हमारा बिल्कुल सड़ चुका, इसमें तीन प्रकार की फंगस भी मिली थी, वहाँ से कोई भी जड़ नहीं निकलेगी। जड़ या तो आगे से निकलेगी या यहाँ से निकलेगी। अब देखिए मैं कुछ और दिखाता हूँ। ये देखिए, ये पुरानी जड़, ये इतनी सड़ चुकी थी कि इसमें भी नहीं है। और दिखाता हूँ मैं आपको, ये जड़ देखिए, ये इसकी पुरानी जड़ है, ये देखिए यहाँ से ये बिल्कुल सड़ चुकी थी और इसमें कोई भी आगे एक्टिविटी नहीं हुई। ये पिछले साल की जड़ है। आप देखिए इसमें से कोई अगर जड़ निकलेगी तो ये यहाँ से इसके पौधे के तने के पास से नई जड़ का विकास होगा। लेकिन आप ये ध्यान से देखिए कि इसमें भी ये नीमाटोड आ गया। ये देखिए, किसान साथियों, यहाँ पर ये सोचने की बात है कि अगर आप देखेंगे कि कितनी सड़ी हुई जड़ है, जैसे ये देखिए, ये जड़ इतनी सड़ चुकी थी कि इसमें से कोई भी नई जड़ नहीं निकली। ये देखिए, ये पिछले साल की जड़ है। इस प्रकार जो जड़ अगर आप इसका पहचान बहुत जल्दी कर लेंगे, यानी कि इस अवस्था में, ये देखिए, इस अवस्था में ये देखिए, ये लाल है बिल्कुल, अगर आप देखोगे तो ये नीमाटोड की गांठ है, ये वाली, ये देखिए, ये नीमाटोड की गांठ है। अगर आप इसे माइक्रोस्कोप में देखेंगे तो यहाँ बहुत से अंडे मिलेंगे इसके अंदर, और यहाँ पर इसके ये नीमाटोड के जीवाणु होंगे। ये देखिए, ये बिल्कुल खाई हुई जड़ है और ये फंगस ने ख़त्म कर दिया है। अगर नीमाटोड मर भी जाएगा, जो भी दवाई आप नीमाटोड की लगाएंगे वो ख़त्म हो जाएगा, लेकिन जो फंगस होगी जब तक आप उसकी दवाई नहीं करेंगे जड़ों का विकास नहीं होगा। आप देखिए, ये जड़ यहाँ से चली, इसे भी फंगस ने नहीं चलने दी। तो मैंने अधिकतर जड़ों में ये देखा कि भाई इसमें है क्या, ये देखिए, अगर आप देखेंगे तो इसमें सभी जड़ों में, ये देखिए, ये नई वाली जड़ है इसकी जो पिछले साल चली थी, लेकिन अभी शुरू हुआ है। अगर मैं इस समय इसका इलाज न कराऊं तो आप ये देखिए कि ये फरवरी आते आते भयंकर हो जाएगी। ये ये देखिए इस प्रकार की। तो मैं इसमें इलाज करा रहा हूँ। अब कुछ किसी भी पौधों को देखिए, आप सभी पौधों में देखिए मैंने ये कराया है, और इलाज में इसमें मैं कार्बोफुरान भी डलवाऊंगा। ये सिर्फ नई वाली जड़ है, और अधिकतर जो ये पौधे हैं जो ताइवान पिंक क्लोन के हैं, ये मैं सहारनपुर से एक नर्सरी से लाया था, और जय हिंद नर्सरी से जितने भी पौधे आते हैं उनमें ये समस्या नहीं आती, चूँकि वो इसका इलाज करते हैं। देखिए कितनी बड़ी गांठ बन चुकी है। अगर मैं इसका अभी इलाज न करता और इसको फरवरी के अंत में इसे खोदता तो ये इतनी मोटी मोटी गांठें हो जाती और काली हो जाती, और जब जड़ सूख जाती है उस पर फंगस आती है और फिर फिर फंगस वहाँ से नहीं लगती। आज मैं इनमें दवाई लगाऊंगा, खाद लगाऊंगा, उसके बाद अपना ट्रीटमेंट मित्र नवेद शेख ने और जो तुषार भाई पटेल हैं लेबोरेटरी में टेस्ट कराकर उनको जो दिखाते हैं कि भाई इसमें कौन सी फंगस है, हम उसका इलाज करते हैं। फंगस का इलाज मैं कर चुका, आज मैं इसमें दवाई लगाऊंगा और फिर दो महीने बाद दिखाऊंगा फरवरी के अंत में कि नई जड़ें किस प्रकार निकली। और जैसे ही नई जड़ें निकलती हैं उनको हमें धीरे से प्यार से सिंचित करना पड़ता है कि उनमें टॉनिक देना पड़ता है।
अब आप कहेंगे कि आप जो है ना इसमें कौन सी दवाई लगाएंगे। किसान साथियों, अगर आपकी आर्टरीज बंद हो गई तो 99% चांस है कि आपको या तो स्टंट डलवाने पड़ेंगे या आपको इसमें बाईपास सर्जरी करानी पड़ेगी। इच्छा आपकी है, आप एक्सपेरिमेंट करते हैं, आप वेस्ट डिकम्पोजर डालिए, आप जीवामृत डालिए, अगर आपके पौधे बच जाते हैं तो मुझे भी लिखिए। ये बीमारी अधिकतर जो हिसार का एरिया है जहाँ पर बालुई मिट्टी है वहाँ पर अधिक है, और जो मेरी रिसर्च है वो ये कहती है कि इन पौधों में क्यों आता है। मैं बताता हूँ आज उसका कारण। जितने भी किसान भाई ऐसे हैं कि जिनके यहाँ नीमाटोड की बीमारी आती है, आप अपनी मिट्टी चेक कराइए, आपका कार्बन लेवल बहुत ही कम होगा। और जब कार्बन लेवल कम होगा तो जो जीवाणु हैं, मित्र जीवाणु, वो उस पर जिंदा बहुत कम अवस्था तक रहते हैं और बीमारियां ऊपर से अटैक करती हैं। अगर आपका कार्बन लेवल 0.6 तक पहुंच जाता है तो ये बीमारी अपने आप ही ख़त्म हो जाएगी। 0.7 करिए, 0.8 करिए। ये हम किस प्रकार करते हैं ये मैं आपको एक अलग वीडियो में बताऊंगा। किसान साथियों, अब कुछ भाई मुझ पर कमेंट करेंगे कि आपने दवाई तो बताई नहीं। ये दवाई बताना बहुत गलत भी है और ख़तरनाक भी हो सकता है सबको। अगर मैं इसको बताने बैठूंगा तो मुझे कम से कम आधा घंटा चाहिएगा। दवाई की मात्रा, पौधों की उम्र, आपकी मिट्टी की गुणवत्ता, कितना नीमाटोड है, इन सब चीज़ों पर निर्भर करती है। अगर मैं बता दूंगा सभी भाई करने लगेंगे और उससे कुछ भाइयों को नुकसान भी हो सकता है। जिस प्रकार कटिंग से कुछ भाइयों ने कहा है कि मेरे पौधे बहुत फल देने लगे हैं और कुछ ने कहा है कि मेरे तो बिल्कुल भी फल नहीं आते हैं। इसीलिए अगर आपको यह सीखना है तो आप अमेजिंग किसान का व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं, अपनी समस्या रख सकते हैं, लेकिन उसके लिए आपको वार्षिक फ़ीस देनी होगी। आप वहाँ पर सीखिए और इसकी पीछे क्या विज्ञान है उसको सीखिए और प्रसन्न रहिए। किसान साथियों, ये वीडियो आपको कैसा लगा ये आप मुझे कमेंट में अवश्य बताएं। एक बार फिर मैं हाजिर हूँगा आपको फरवरी के अंत में इसी खेत में इन्हीं पौधों में दिखाऊंगा कि ये नीमाटोड किस प्रकार हुआ है और जो नई जड़ें निकली हैं वो कैसी है। तब तक के लिए विदा लेता हूँ। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।